Hello friends, welcome to @786 kitchen. स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल पर। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी बहुत ही हेल्दी एंड टेस्टी आलु मेथी की सब्जी, बिल्कुल इजी तरीके से, और एक ट्रिक बताऊंगी जिससे ये बिल्कुल भी कड़वी नहीं लगेगी। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल डाल दिया है। तेल अच्छे से गर्म हो गया तो लहसुन अदरक को मैंने कट कर लिया है बारीक और उसको डालकर थोड़ा सा उसको सौटे किया है। एक चम्मच खड़ा जीरा डाला है। ये अच्छे से चटक जाए तो इसमें मैंने एक मीडियम साइज़ के प्याज को चॉप्ड कर लिया है और इसको ज़्यादा लाल नहीं करना है, सिर्फ सौटे करना है। यहाँ पर मैंने दो आलू को कट कर लिया है गोल गोल ऐसे इस साइज़ में, आप देख सकते हैं वीडियो में, और उसको डालकर प्याज लहसुन अदरक के साथ अच्छे तरीके से हम भून लेंगे। अब डालेंगे मसाले, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच काली मिर्च पाउडर और लाल मिर्च पाउडर हाफ चम्मच मैंने डाला है। नमक यहाँ पर डालेंगे स्वाद के अनुसार और सभी मसाले और आलू को अच्छे तरीके से भून लेंगे। लगभग दो मिनट तक मैंने मसाले को आलू के साथ भून लिया है फ्रेंड्स। और ये मैंने मेथी पत्ता को अच्छे से साफ़ करके कट कर लिया है धोकर, और मेथी को डाल दिया है। एक बंडल में से मैंने हाफ ही डाला है क्योंकि आलू मैंने कम ही डाला था, दो ही आलू लिया था। तो आप एक बंडल डाल रहे हैं तो चार लीजिएगा। अच्छे से चलाकर ढक देंगे और इसको तीन मिनट कुक करेंगे मीडियम फ्लेम पर। तीन मिनट कुक करने के बाद फ्रेंड्स ये देखिए हमारे मेथी के पत्ते एकदम से गल गए हैं, मतलब कि थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं। तो इसमें मैंने यहाँ पर देखिए ये यही ट्रिक मैं बता रही थी फ्रेंड्स, धनिया के पत्ते थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में डालिएगा ना तो एकदम बिल्कुल भी कड़वी नहीं लगती है। और एक टमाटर भी डालिएगा साथ में। मैंने साथ में एक टमाटर को भी चॉप्ड करके डाल दिया है और इन सभी को अच्छे तरीके से भून लिया है मीडियम फ्लेम पर। और थोड़ा सा हल्का सा पानी हम डालेंगे और अच्छे तरीके से इसको चारों तरफ से चला लेंगे और ढककर मीडियम फ्लेम पर लगभग हम पाँच से छः मिनट तक कुक करेंगे। तो यहाँ पर मैंने पाँच से छः मिनट तक मीडियम फ्लेम पर कुक कर लिया है फ्रेंड्स। और ये देखिए ये सारे चीज़ कितने अच्छे से कुक हो गए हैं धीरे धीरे। और इसको अच्छे से चलाएंगे, थोड़ा फ्लेम को हाई कर लेंगे और इसमें जितना भी पानी है ना उसको सुखा लेंगे, क्योंकि ना इसमें पानी रहेगा तो अच्छा नहीं लगेगा। और ऐसे कलछी से आलू को थोड़ा तोड़ लेंगे। आलू को मैंने कलछी की सहायता से तोड़ लिया है फ्रेंड्स अच्छे से, और पानी को भी अच्छे से सुखा लिया है और फ्लेम को ऑफ कर दिया है। अब मैं एक छोटे से प्लेट में सर्व कर दे रही हूँ। ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही इजी और टेस्टी बनती है ये सब्ज़ी। अगर मेरी वीडियो आप लोगों को थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you.